इस एक तरफ आपको मिल रहा है Poco F1 Snapdragon 845 के साथ सिर्फ 16,000 रुपे में एक तरफ हमें मिल रहा है Asus Zen 4 Max Pro Snapdragon 660 सिर्फ सिर्फ और सिर्फ 11,000 रुपे में क्या आप लोगे आप लोगे आप लोगे वीडियो देखी आ गये होगे गई और मैं कोई क्लिक बिट नहीं कर रहा है सबसे सब्सक्राइब करते हैं और आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं सब्सक्राइब करते हैं यहां पर बात करते हैं यहां पर देखने मिल जाएगा यहां पर बीस दर रुपे का बेस चाल होता है चेजी ब्रहां और चॉसर जबी स्टील ब्रू आपको कोई सब्सक्राइब कर ले लें यहां पर सबसे पहले गाईस देखेंगे आपको ने इस जा नौशन ने नियुक्त की प्राइज दिखने मिलते हैं सबसे नीच आओ आप यहां पर नीचे आएंगे तो आपको यहां पर देखने मिलता है एक्शेंज ओल्ड डिवाइस गैडप टू टूथाउजन एक्स्टा मला कोई भी अपना घर में पढ़ा हो मैंने यहां पर गया आप देखेंगे आप तो मैं यहां पर जा रहा हूं भी मैंने भी देखा था है यहां पर ऑब कर लेड़ा होई मैंने ग total Conference वैंने भी में और स्मार्टफोन तो यहां पर अपर संथा इंकली आप डिश्काउंट सब्दोहा र coin तो मिल जाएगा तो 17,600 यहां होता है 16600 में हम उसको 1500 रुपे का लग करेंगे तो हमें पढ़ जाता है 16100 रुपे का तो मतलब यह जो Poco S1 है हमें सिर्फ 16100 रुपे मिलता है तो मतलब बहुत ही बड़ी बात है 6GB RAM मिलती है 64GB internal मिलता है expandable storage मिल जाती है 6.18 इंच के Full HD Plus के display मिलती है display बहुत अच्छा है बहुत अच्छी brightness है हमें snapdragon 845 का प्रोसर मिलता है camera भी बहुत लाजवाप 12 प्लस 5 megapixel dual gear है 20 megapixel का front है और बैटरी भी 4000 mAh की बैटरी है तो one of the best phone है आपको यह पर हर चीज़ देखने मिल जाती है phone में आपको यह phone भाइक करना है तो आप इसको जरूर से जाके भाइक कर सकते है यह मुझे तो इस प्राइज में one of the best लगाए क्योंकि यार आप 16,000 रुपे में आप रेडि मलब एकदम बई बढ़ एकदम performance आप लोगों को चाहिए phone में भरपूर camera अच्छा चाहिए बस थोड़ा इसका polygarment का design है वनना तो यह phone एक नमर है और इसमें तो widevine का जो आप लोगों बोलते हो na 480P का जो था वो भी अब support आने वाला है बहुत जल्दी पोको ने इसको बोलाएगी हम वो भी कर देंगे तो I think definitely अब और बात में क्या चाहिए तो बस यह तो phone चाहिए तो आप जाके इसको ले सकते है सिर्फ और सिर्फ 16,100 रुपे में एक smartphone के बने बात करते है तो गई वो आजाता है ASOS Zenfone Max Pro M2 हाँ guys यही जो smartphone है यह एक all-rounder smartphone था पिछले सा लांच हुआ है और वन ओफ दी बेस्ट फोन मतला भी लांच हुआ है और एफेवरी में हुआ ही फोन Snapdragon 660 का प्रोसेसर मिलता है जब से Redmi Note 7 Pro आया यह एफेक्ट हो गया मतला भी यह तो पूरा खतमी हो गया था क्यूंकि यह पे लोगों को Snapdragon 675 चाहिए और बड़े यह परफॉर्मेंस चाहिए तो मैं यहां पर आपको बोलूँगा यह एक आल राउंड फोन है बहुत अच्छा फोन है यह आपको सिर्फ और सिर्फ मिलेगा 11000 रुपे में वह भी चार्जी भी रहे हैं और 14000 रुपे में 250 रुपीज मतलब यह यह तो इतना सारा दे रहा है मगर आप यहां पर जाएंगे एक्सचेंज ओल मैं कुसी में भी और यहां पर जैसे मैं आपको पिछले पर बताया था अन्य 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 अदर ब्रैंड आफ लिग देंगे इस नाच पॉर्ट पॉर्ट प्रोसेसर दिस्प्लेश नॉच बिखती है और 5000 वाटरी और पूरी परफोर्मेंस वाला फोन एक दम एंटरेंटेंड इन परपस के लिए फोन बना हुआ है तो वह जाहिए तो आपको जाके आप भी इसको भी बाई कर सकते हैं यह दो फोन की सेल आई तो मैंने स्काइक बोला इसको डेडिकेटिव विडियो आप लिए बता दिया जाए ली पर आई तो एक डियाए को लाइक यह चानल को का लू सब्सक्राइब क्यूंकि मैं कुछ निया कि है या इंट ग्रोरा था मैंने बोला कि य्यापन कर रहा ता मैंने बोला कि यह उन्या चले यह पोको एफटू के लिए जिसके ऊपर मेरे कॉन ने बहुत जल्दी आने वाला है कि पोको एफटू मैं पसंदे भी बहुत इचा प्राइस बहुत अच्छा है बटा पोको एफटू में बता दू हुआ इसके चालो होगा तो जिनको फोन चाहिए तो आप जाकी पोको थैंक यू फो वच्छिंग इस वीटियो